हेलो दोस्तों नमस्कार अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जहुर सब्सक्राइब कर लिजेगा आज हम लोग डीटेल्स में जो है जो है जॉब प्रोफाइल एलेक्ट्रोनिकेशन इंजिनियर के बारे में बताएंगे और इससे पहले वाले वीडियो म इंट्रोफाइल के बारे में बताएंगे तो सबसे पहले देखते हैं डिजान ड्रोइंग में आपको ईक कि जोनल सब्सक्राइब का इस प्सक्राइब या तो आपको जो जून होता है उसके जो डिविजन होते उसके पूस्टिंग की जाएगी तो जैसे आपको बताए्क Defile एक यहां पर रेलवेंगे से जी-ए-ए-फिस होता है। जी इम-ऑफिस में भी जितने भी ऑफिशर्ज से होते हैं मतलब जणरल लेवल का उस्में आपकी पोस्टिंग की जाती है। तुसरा है कि डिविजन मतला ओफिश हुआ जहां पर डियारम बैठते हैं उसमें भी बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं इंजिनियरिंग डिपार्टमेंट होते हैं एलेक्टिकल डिपार्टमेंट होते हैं सिगनल डिपार्टमेंट होते हैं बहुत सारे जो maintenance का जो activities होता है वो आपको workshop में करवाया जाता है तो जेनरली वोक्षप में आप देखेंगे कि shift type duty होती है 8 hours के shift में और जेनरली आपके अंडर काफी सारे staff रहेंगे वोक्षप वगरा में या contact के भी staff होते हैं और उससे आपको लेना रहता है उनसे या करवाना कड़ता है। आगे हम लोग यह भी देख लेते हैं कि टेली कॉम्मूनिकेशन में ऐसा वर्क रहता है। टेली कॉम्मूनिकेशन में जर्ली आप देखेंगे, एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन के बीच में एक स्टेशन मास्टर दूसरे स्टेशन मास्टर से जो कम्मुनिकेट करता है जो बात करता है फोन से बेसिक फोन से वो क्या होता है वो ट्रैक के बगल से जो है मतलब चार पांच मीटर के डिस्टेंस पर ओफसी केवल भी लेंग से डीवीजन में है तो दीवीजन में भी जो रेलवे के जो फोन से बात करते हैं कहां पर आपको मताइट कौर्टर सब्सक्राइब में तो वो जैनरली आपका जो है वो मतलब जो cable जो laying किया हुआ है उससे के फिरूब communicate होता है तो उसके बाद हम लोग यह दिख लेते हैं कि telecommunication में क्या जेनरली उसमें जब आपको cable हो कर आपको क्या करेगा आपको जेनरली कोई section दे दिया जाएगा section बोले तो जैसे 10 किलोमेटर 20 किलोमेटर का शेक्षन दे दिया जाएगा उसमें मानिए 2 Station आया दो Station की बीच में आपको कुछ भी अगर फैलवर होता है टेली Communication से related मतरा केबल से related ता उस case में आपको उस चीज को correct और detect करके सही करना पराएगा तो इस सब काम के लिए आपके पास काफी signal signal में कैसा working आता है अगर आप सिंगल इंस्पेक्टर बनते हैं तो उसमें working जैनल होगा आप एक देखते होंगे कि station master के कभी आप मतलब जो cabin होता है उसमें जाईए तो उसमें एक relay room रहता है मतलब कि पैनल रहता है तो पैनल को operate करेंगे दो नमर प्लेटफॉर्ण पर लाने के लिए तो वो क्या होगा दो नमर प्लेटफॉर्ण के लिए उधर का जो starter और advanced starter जो single होगरा जो है वो yellow हो जाएंगे और फिर station platform नमर दो पर आईगे तो जो operation जो होता है मतलब station master का वो आपको signal वाले उसका सारा maintenance करते हैं मानिए station master तो सिर्फ उसका operate करता है लेकि उसमें कुछ failure जब आता है तो उस case में signal वाले जो होते हैं वही maintenance करते हैं या सही करते हैं generally आप देखने signaling area में generally station के जितने भी signaling area जो हैं वहाँ पर signal inspector का work रहता है क्योंकि अगर कहीं भी जैसे कि अगर कुछ भी अगर फेलव रहता है चाहे रात में हो चाहे दीन में हो आपको एटेंड करना पड़ता है यह वर्क जो है जनरी आपको station के मतलब या signal के दैरे में ही होगा signal के बाहर आपको आपका कोई work नहीं मने signal inspector का इसी परकार हमारे चैनल को देखते रहे लाइक subscribe share और comment कीजिए अगर और भी कुछ जानकारी लेना है तो comment जहूर कीजिए धन्यवाद